एक तरफ जहां वरुण धवन के बैचलर पार्टी के लिए चार लाख प्रतिदिन वाला एक विला बुक किया गया है, जो कि अलीबाग का द मेंशन हाउस नाम से है, वहीं दूसरी तरफ उनकी शादी में बड़े-बड़े सेलिब्रिटीज़ का आना जाना शुरू हो चुका है। उनकी शादी से पहले की रस्में मीडिया पर वायरल हो रही हैं। वरुण धवन ने अपने दोस्तों के लिए इसी मेंशन में एक बैचलर्स पार्टी रखी थी और इस पार्टी के दौरान एक ऐसा हादसा हो गया जो बड़ा रूप ले सकती थी। दरअसल अलीबाग जाते समय वरुण की कार का शुक्रवार की रात को एक एक्सीडेंट हो गया। एक वेबसाइट के अनुसार शादी से पहले वरुण धवन ने अपने दोस्तों और करीबियों के लिए एक बैचलर्स पार्टी रखी थी, जिसके लिए वो शुक्रवार रात अलीबाग के द मेंशन विला में जा रहे थे, लेकिन रास्ते में उनकी गाड़ी का एक छोटा सा एक्सीडेंट हो गया। लेकिन इस हादसे में वरुण या किसी अन्य को चोटें नहीं आई और वो बाल-बाल बच गए। 24 जनवरी को वरुण धवन अपने बचपन के मित्र नताशा दलाल से शादी करने वाले हैं और ऐसे में शादी के एक दिन पहले ही इस तरह के हादसे से मामला गंभीर हो सकता था, लेकिन ये अनहोनी टल गई और किसी को कोई नुकसान नहीं पहुंचा। वरुण धवन इन दिनों अपनी बची हुई फिल्मों की शूटिंग में काफी व्यस्त दिखे, जिनमें से एक थी अनिल कपूर के साथ उनकी फिल्म जुग जुग जियो। वहीं पिछले दिनों वो कोरोना की चपेट में भी आ गए थे, जिसके कारण उन्होंने खुद को क्वारंटीन कर लिया था। बाद में उनका कोरोना टेस्ट नेगेटिव आया था। अपनी फिल्म कूली नंबर वन को लेकर उन्हें काफी ट्रोलिंग का सामना करना पड़ा था। जल्द ही वो कुछ बड़े डायरेक्टर्स के साथ फिल्म की शूटिंग शुरू करने वाले हैं। इसी प्रकार की तमाम जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। नमस्कार।